Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ lauki ki sabzi. इसे दूधी भी कहते हैं, लौकी भी कहते हैं। हमने इसे धो लिया था और इसका ये छिलका निकाल कर हम इसको काट लेंगे। इस सब्ज़ी को बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है और बहुत अच्छा है, बहुत आसान है, बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे हमें ज़्यादा छोटा-छोटा नहीं काटना है, तो यहाँ हम इसे इस तरीके से काट कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ हमने इसे काट लिया है और इसे अच्छे से धो भी लिया है। यहाँ हम इसे कुकर में डाल देंगे, इसको पहले बॉईल करेंगे। तो यहाँ हमने लिया है नमक स्वाद अनुसार, आप लौकी के हिसाब से नमक लें, और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। पानी डालेंगे इसमें हम आधा कप। और अब मीडियम फ्लेम पर हम इसमें दो सीटी लगाएंगे, इसको ओवर बॉयल नहीं करना है। यहाँ हम एक पेस्ट तैयार करेंगे। ये हमने लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, एक चम्मच दही और दो चम्मच मलाई। आप चाहें तो इसकी जगह फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं या फिर फ्रेश मलाई भी ले सकते हैं। यहाँ साथ में हम लेंगे दो हरी मिर्च। अब इसे हम अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे, पानी नहीं डालना है। तो यहाँ ये हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। यहाँ हम लौकी को चेक कर लेते हैं, ये हमारी हो गई है, ये ओवर कुक्ड नहीं है, एकदम परफेक्टली ये पककर तैयार हुई है। इसका पानी हमने निकाल लिया है। और यहाँ हमने एक पैन लिया है, इसमें हम लेंगे एक चम्मच बेसन। बेसन बहुत ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि बेसन फूल के डबल हो जाता है। तो इसे हम हल्का सा भून लेंगे। तो यहाँ आप देखेंगे ये हमारा बेसन भुनकर तैयार हो गया है। इसे हम इससे अलग निकाल लेते हैं। सेम पैन में हमने लिया है दो बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाए फ्लेम को कम कर देना। आधा चम्मच जीरा, दो पिंच हींग और एक चौथाई चम्मच हल्दी, क्योंकि उबालते वक्त भी डाली थी। साथ में ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे पकाना है। ये पेस्ट डालने के बाद में आपको फ्लेम को हाई कर देना है। इसमें दही है, मलाई है, इसीलिए आपको क्या करना है, इसको लगातार चलाना है, तब तक चलाना है जब तक कि इसमें बबल्स नहीं बनने लग जाते, वरना दही फट जाएगा, मलाई का भी टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो इसे लगातार चलाते रहिए, फ्लेम को हाई कर देना। एक या डेढ़ मिनट में ये हो जाता है। अब आप देखेंगे इसमें बबल्स बनने लग गए, यानी कि ग्रेवी हो गई है। अब लो फ्लेम पर इसको अच्छे से पकने देना। तो यहाँ ये हमारी ग्रेवी अच्छे से पक गई है, ऑयल इससे अलग हो गया है। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर और एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। और जो हमने बेसन भून कर तैयार किया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ये सभी चीज़ें डालने के बाद आप देखेंगे सभी चीज़ें ड्राई हो गई हैं। अब इसको पकाना है, तो उसके लिए हमें इसमें क्या करना होगा, इसमें ऐड करना होगा पानी, ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं। तो हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। पानी नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए। पानी डालने के बाद में फ्लेम को करना है मीडियम। फिर इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने दो। ग्रेवी जितना अच्छे से पकेगी उसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। इसे तब तक पकाना है जब तक कि इससे ऑयल अलग नहीं हो जाता।
यहाँ ये ऑयल अलग हो गया है, मसाले हमारे अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने लौकी को उबाल के रखा था और इसे मिक्स कर लेंगे। अब फ्लेम को लो कर देना और लो फ्लेम पर इसको पकाएंगे। पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें क्या होगा, हल्का सा नमक कम होगा क्योंकि ग्रेवी में नमक नहीं था, लौकी को उबालते वक्त हमने नमक डाला था, तो हम इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे ग्रेवी के हिसाब से और फिर से इसे मिला लेंगे और इसको ढककर पकाएंगे चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर। इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप रेगुलर में जो लौकी की सब्ज़ी खाते हैं उससे ये बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसे ढककर पकाना है और फिर हम इसे चेक करेंगे तो यहाँ ये तैयार हो गई है। हम आप देखेंगे यहाँ किनारे पर ऑयल रिलीज़ हो गया है, यानी कि सब्ज़ी अच्छे से पककर तैयार हो गई है। इसे तब तक ही पकाना है जब तक कि इससे ऑयल अलग नहीं हो जाता, यानी कि सारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। ये आधा चम्मच गरम मसाला, इसके बाद में इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे रोटी के साथ में खा सकते हैं, पराठे के साथ में खा सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो यहाँ ये तैयार हो गई है हमारी lauki ki sabzi, जिसे हमने थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाया था। और जब आप सब्ज़ी इस तरीके से बनाएंगे तो बड़े क्या बच्चे भी मांग कर खाएंगे। तो ये तैयार है हमारी lauki ki sabzi. यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.